एक बार एक गरीब किसान एक धनी सेठ के पास अपनी सब्जियां बेचने के लिए जाता है और पूछता है, सेठ जी टमाटर क्या भाव हैं?
अरे रामू, फिलहाल तो मुझे टमाटर के भाव पता नहीं है, अभी मैं टमाटर मंडी में पूछता हूँ। हेलो मोहन, मंडी में टमाटर क्या भाव चल रहे हैं?
सेठ जी टमाटर के भाव तो डेढ़ सौ रुपये हैं।
अरे रामू, तुम तो बड़े खुश नसीब हो, टमाटर के भाव तो डेढ़ सौ रुपये हैं।
अभी रामू दे रहा है सेठ जी को अपने टमाटर। अब सेठ जी ने रामू को अपने पैसों का बैग दे दिया। अब रामू टमाटर के पैसे लेकर अपनी घर की तरफ चल पड़ा। अब रामू एक घने जंगल से गुजर रहा था और उसे चलते चलते बहुत सारा समय हो चुका था और उसे चोर डकैतों का डर भी था। जिसका डर था वो ही हुआ। आगे एक खूंखार डाकू बैठा था और डाकू ने रामू को पुकारा, ए रुक जाओ, तुम्हारे हाथ में क्या है? और वह खूंखार डाकू रामू की तरफ बढ़ने लगा और बोला, इस बैग में क्या है? ये बैग मुझे दे दे वरना मैं तुम्हें गोली मार दूंगा। और रामू गिड़गिड़ाकर बोला कि मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ, यह बैग मैं आपको नहीं दे सकता। खूंखार डाकू ने बोला, अब तो तुझे मरना ही पड़ेगा। रामू बोला, मैं आपको एक शर्त पर यह बैग दे सकता हूँ, इसके लिए आपको बंदूक को उल्टी पकड़कर गोली चलानी होगी। वह डाकू बड़ा मूर्ख था, उसने अपने आप को ही गोली चला दी और वह मर गया। फिर रामू नाचने लगा। बच्चों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें अपने बुद्धि से काम लेना चाहिए। और अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए।